Friends, welcome back to my channel Divya baby life. I hope आप सब बहुत अच्छे से हैं और आपकी गर्भ अवस्था बहुत अच्छे से चल रही होगी। आज फिर से एक सब्सक्राइबर को बेबी बॉय हुआ है। उनका मेरे पास मैसेज कल आया था कि मैम आप वाले सिम्टम मुझसे मैच होते थे और मुझको बेबी बॉय हुआ। तो मैंने मैंने कॉन्ग्रेचुलेशन, और आप सब भी उनके बच्चे और उनकी हेल्दी लाइफ के लिए बहुत सारी दुआएं दें। देखिए स्क्रीनशॉट भी मैं लगा रही हूँ, आप देख लीजिए। उनका मैसेज कल आया था बट मैं आज ही वीडियो डाल रही हूँ क्योंकि मैंने रात में उनका मैसेज देखा तो मैंने सोचा आपके साथ भी शेयर करना चाहिए। तो बहुत सारी ऐसी सब्सक्राइबर है जिनको बेबी बॉय हुआ है और मेरे ही सिम्टम उनके साथ मैच करे हैं। तो मैं आपको अपनी वीडियोस में आपसे अपना पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर करती हूँ जो कि मेरे साथ मेरी प्रेगनेंसी जर्नी में सेम थे। तो आप भी उन सब symptoms को देख के अपने मन की क्यूरियोसिटी को कम कर सकते हो, क्योंकि अपनी वीडियोस में मैं आपसे प्रेगनेंसी से रिलेटेड अपने symptoms शेयर करती हूँ, क्या खाना चाहिए, किस तरीके से रहना चाहिए प्रेगनेंसी में, ये सारी चीज़ें आपको बताती हूँ। तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखो ताकि जो भी आपका डाउट हो प्रेगनेंसी में तो आप मुझसे वो पूछ सकते हो। तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। आज की वीडियो में हम बात करेंगे प्रेगनेंसी के लास्ट सेमेस्टर में कौन से ऐसे सिम्टम देखे जाते हैं जिनके आधार पर पहले की दाई माँ, पहले के बड़े बुजुर्ग अनुमान लगाते थे होने वाली संतान एक बेटा है या फिर एक बेटी है। पहले देखिए अल्ट्रासाउंड स्कैन नहीं होते थे, होते भी थे तो बहुत रेयर होते थे। गांव में तो ये चीज़ें होती नहीं थी, सिर्फ दाई माँ जाके घर पे बच्चे की डिलीवरी कर देती थी और वो बहू बेटियों के चाल चलन, खाने पीने के तरीकों को ही देखकर अनुमान लगाती थी कि अगर ऐसा है तो आपको लड़का होगा, अगर वैसा है तो आपको लड़की होगी। और उनके अनुमान कहीं ना कहीं कभी-कभी साबित हो जाते थे जो कि एकदम करेक्ट होते थे और उनको बेबी बॉय या बेबी गर्ल हो जाते थे। इसी की तरह आज भी बहुत सारी जो महिलाएं हैं, बहुत सारे घरों में जो दाई माँ, दादी माँ, नानी माँ होती हैं, वो भी आज भी इन symptoms को बहुत ज़्यादा मैच करती हैं। और जैसे ही कोई महिला प्रेग्नेंट होती है कॉम्प्लीमेंट आने लग जाते हैं कि अगर आप मीठा खा रहे हो तो लड़की है, तीखा खा रहे हो तो लड़का है, ज़्यादा सो रहे हो तो लड़की है, कम सो रहे हो तो लड़का है। हर एक जगह अलग अलग चीज़ें बोली जाती हैं। आपके घर में भी बोली जाती होगी, है ना? comment बॉक्स में मुझे ज़रूर बताइएगा। और ये भी बताइएगा प्रेगनेंसी का कौन सा महीना आपका स्टार्ट है। देखिए प्रेगनेंसी का जो लास्ट तिमाही होती है यानी कि सातवां, आठवां, नौवां महीना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि इस टाइम पर बच्चे का जो ग्रोथ है बहुत तेज़ी से हो रहा होता है। अगर किसी महिला का वेट बढ़ता नहीं है वो टिल सातवें, आठवें, नौवें महीने में बहुत तेज़ी से बढ़ता है। तो अच्छे से अपना डाइट प्लान फॉलो करो, हेल्दी चीज़ें खाओ, पानी भरपूर मात्रा में पियो ताकि जो होने वाली संतान है वो हेल्दी हो और आपकी प्रेगनेंसी भी हेल्दी हो। अब इस टाइम पे जब वेट तेज़ी से बढ़ता है तो बहुत सारे घरों में बोला जाता है अगर बहुत ज़्यादा आपकी बॉडी में वेट गेन होता है, पहले से गोलू मोलू लगने लग जाते हो, शरीर भारी हो जाता है, तो आपको लड़की होने के ज़्यादा चांसेस होते हैं। वहीं अगर आपकी बॉडी जैसे प्रेगनेंसी से पहले थी वैसी ही है, कोई बॉडी में फ़र्क नहीं है, खाली बेबी बम का ही आकार बाहर है, यानी कि सिर्फ वेट आपके पेट पर है, तो ये निशानी एक बेबी बॉय की मानी जाती है। ऐसा माना जाता है जब बेबी गर्ल होने वाली होती है तो माँ बहुत ज़्यादा फैटी हो जाती है, माँ को बहुत ज़्यादा खाना लगने लग जाता है। और बेबी बॉय के टाइम पे बच्चे को सारा खाना लगता है, माँ को खाना नहीं लगता, यानी कि जो बच्चे की हेल्थ है वो अच्छे से ग्रो होती है, माँ वैसे ही रहती है जैसे गर्भ अवस्था से वो पहले थी।
बहुत सारी ये चीज़ें मैंने नोटिस करी हैं, बहुत सारे सब्सक्राइबरों का एक्सपीरियंस है, इवन मेरा भी एक्सपीरियंस है। मेरे दोनों ही प्रेगनेंसी में मेरी बॉडी के ऊपर कोई फ़र्क नहीं पड़ा, जैसे कि मैं मोटी नहीं हुई। और बहुत सारे ऐसे सब्सक्राइबर हैं जिनको अभी फ़िलहाल में बेबी बॉय हुआ है, उन्होंने भी मुझे अपने सिम्टम शेयर किए हैं, जिनको मैंने एक हफ्ते पहले डाली थी ना वीडियो कि उनको बेबी बॉय हो, उन्होंने अपने सारे मुझे सिम्टम कमेंट्स बॉक्स में बताए हैं, इंस्टा पर डीएम किए हैं। तो उनके भी ये सिम्टम थे कि उनकी बॉडी वैसे ही थी जैसी गर्भावस्था से पहले थी, बॉडी पर फैट नहीं आया और उनको बेबी बॉय हुआ। तो ये लक्षण मेरे केस में भी सटीक था, मे बी आपके केस में भी सटीक हो जाए। अब बात करते हैं पैरों को लेकर बहुत सारे बदलाव में। देखिए, प्रेगनेंसी का सातवां आठवां नौवां महीना एक ऐसा महीना होता है कि इस टाइम पे बॉडी का जो वेट गेन है बहुत तेज़ी से बढ़ता है और उसका भार हमारे कहाँ पे आता है, पैरों पे, एल्बो पर, जिस करके आपने देखा होगा बहुत ज़्यादा पैरों में दर्द, ऐठन, झंझनाहट की प्रॉब्लम रहती है, रहती है ना। वो क्यों? क्योंकि बॉडी का वेट है वो पैरों पर आता है, जिस करके आपके पैरों में दर्द, स्वेलिंग और रात में नस चढ़ जाना, ये सारी चीज़ें देखी जाती हैं। अब इस सारी चीज़ों को भी देखकर पहले की दाई माँ बोलती थी अगर पैरों के ऐठन है, दर्द है, झंझनाहट है, इवन अगर पैर में नस बहुत चढ़ रही है, खासकर राइट पैर में, तो ये लड़का होने की निशानी होती है। वहीं अगर आपके पैरों में स्वेलिंग आ जाती है, हाथों में स्वेलिंग आ जाती है, तो आपको लड़की होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। ऐसा माना जाता है लड़के का स्थान राइट साइड होता है, इस करके राइट पैर में ज़्यादा दर्द और पेन होता है, और लड़की का स्थान लेफ्ट साइड होता है, तो आपके लेफ्ट पैर में अगर दर्द रहता है, स्वेलिंग ज़्यादा रहती है, तो ये लड़की होने के ज़्यादा चांसेस होते हैं। अपना एक्सपीरियंस बताऊं तो मेरे पैरों की नस बहुत चढ़ती थी रात में, इवन पैरों में दर्द बहुत रहता था, और ये लक्षण भी मेरे केस में 110% सटीक था। और जिनको बेबी बॉय हुआ है उनके भी ये लक्षण बिल्कुल मैच होते थे, उनके भी पैरों में पेन था, उनको भी बेबी बॉय हुआ। बात करते हैं थर्ड, स्किन में बहुत ज़्यादा बदलाव आना। देखिए, प्रेगनेंसी जैसी कंसीव होती है ना, स्किन में बहुत जल्दी से बदलाव दिखना शुरू होता है, लेकिन जब आपका लास्ट सेमेस्टर आता है तो बहुत ज़्यादा फेस कई महिलाओं का ग्लो कर जाता है, शाइनी हो जाता है, कई महिलाओं का बहुत ज़्यादा डल, काला, ड्राई स्किन होने शुरू हो जाती है। ऐसा क्यों? देखिए, बॉडी के अंदर एक ना मेलानिन नाम की हार्मोन होता है, जिसकी मात्रा अगर बढ़ जाती है गर्भावस्था में तो रंग काला दिखने लग जाता है, एल्बो काली होने लग जाती है, गर्दन काली दिखने लग जाती है, नाभि लाइन डार्क दिखने लग जाती है। अगर मेलानिन नाम के हार्मोन की मात्रा कम होती है तो आपकी स्किन का कलर फेयर रहेगा, स्किन पहले से शाइनी लगेगी, जैसे फेशियल वाला ग्लो होता है उस तरीके का ग्लो दिखेगा। तो ये सिर्फ हार्मोन्स करके बदलाव होता है। बाकी तो देखिए, सबकी प्रेगनेंसी एक जैसी नहीं होती, सबकी अलग-अलग प्रेगनेंसी होती है, सबके अलग-अलग सिम्टम होते हैं। लेकिन पहले के जो घरों में बोला जाता था, वो बोला जाता था अगर आप बहुत ज़्यादा खिले खिले लग रहे हो तो आपको लड़की होने के ज़्यादा चांसेस होते हैं, क्योंकि लड़के जो होते हैं लड़कियों से ब्यूटी में थोड़े से पीछे होते हैं। इसलिए जब गर्भवती महिला के पेट में लड़की होती है तो लड़कियाँ बहुत ज़्यादा सुंदर होती है, इस करके माँ भी बहुत ज़्यादा खिली खिली दिखती है, बहुत ज़्यादा ग्लोइंग स्किन दिखती है। वहीं जब लड़के पेट में होते हैं तो माँ का स्किन का कलर डल हो जाता है, काला दिखता है या रूखा दिखता है, ऐसा लगता है कि आप बीमार बीमार हो, वैसी वाली फेस से फीलिंग आती है। तो ये लक्षण मेरे केस में भी सटीक था और कई सब्सक्राइबरों के साथ भी सटीक था। देखिए, जो सिम्टम मैं आपके साथ शेयर करती हूँ उसका कोई साइंटिफिक आधार कहीं नहीं लिखी हुई ये चीज़ कि अगर ये लक्षण होंगे तो बेबी बॉय या बेबी गर्ल होंगे। ये सिर्फ पहले के जो टाइम पर महिलाएँ, दादी माँ ये चीज़ें ऑब्जर्व करती थी, उनके बताए ये सिम्टम है, अनुमान के तौर पर ये सिम्टम है। तो इस वीडियो को देखकर सिर्फ अपने मन की क्यूरियोसिटी को कम करिएगा, कोई भी मन में गलत धारणा मत लेके आइएगा, क्योंकि हर एक प्रेगनेंसी अलग होती है। किसी की प्रेगनेंसी की अगर आप बात करो, अपने से मैच करो तो कोई एक आध सिम्टम मैच होते हैं, बाकी और कोई सिम्टम मैच नहीं होते। तो वीडियो को किसी भी गलत पर्पज़ से मत लीजिएगा। ओके, अब बात करते हैं प्रेगनेंसी में कि जब आपको पता लगता है कि आप प्रेग्नेंट हो, उस टाइम पर आपकी बॉडी के symptoms क्या थे और जब आपकी डिलीवरी होने वाली होती है तब सिम्टम क्या आता है। ये लक्षण बहुत ज़्यादा सटीक है, बहुत सारी महिलाओं के साथ ये लक्षण सटीक हुआ, उनको बेबी बॉय हुआ है। तो कौन सा सिम्टम है? स्टार्टिंग में आपको वॉमिटिंग, नोजिया, बहुत ज़्यादा मॉर्निंग सिकनेस की प्रॉब्लम रहती है, नींद बहुत ज़्यादा आती है, थक बहुत जल्दी जाते हो और नौवां आठवां महीना जब शुरू होता है, अगर यही सेम प्रॉब्लम आपको रहती है कि नींद बहुत ज़्यादा आती है, बॉडी आलसी हो जाती है, वॉमिटिंग की प्रॉब्लम रहती है, टिल नौवें महीने तक ये सटीक लक्षण होता है कि आपको बेबी गर्ल होने के ज़्यादा स्कोप होते हैं। जिन जिन महिलाओं को बहुत ज़्यादा वॉमिटिंग, नोजिया, बॉडी में बहुत ज़्यादा आलस, नींद ज़्यादा आना देखा गया, उनको मोस्टली लड़की होती है। और जो बहुत ज़्यादा प्रेगनेंसी में एक्टिव रहते हैं, हर एक काम बहुत जल्दी से कर लेते हैं और बॉडी पहले के कंपेयर जैसे प्रेगनेंसी से पहले थे वैसे ही प्रेगनेंसी के दौरान लगती है, तो उनको ज़्यादातर बेबी बॉय हुआ है। तो ये लक्षण बहुत सारी महिलाओं के केस में सटीक हुआ है, तभी ये लक्षण मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो वीडियो को इंजॉयली लीजिएगा, क्योंकि वीडियो बनाने का पर्पस आपके मन की क्यूरियोसिटी को कम करना है। मेरा चैनल देखिए, लिंग में भेदभाव नहीं करता, ना ही ये चीज़ मैं सिखाती हूँ, सिर्फ अपनी वीडियोज़ में मैं आपसे अपना पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर करती हूँ जो कि दोनों प्रेगनेंसी में मेरे साथ सेम थे। ओके, तो ये जो मैंने चार लक्षण आपके साथ शेयर किए, ये लक्षण मेरे केस में तो सटीक थे, मे बी आपके केस में भी सटीक हो जाए। अगर होते हैं तो वेल एंड गुड है, नहीं होते तो कोई प्रॉब्लम नहीं, क्योंकि लड़का लड़की दोनों एक समान है, एक समान उन्हें अधिकार दीजिए और एक समान ही उनको प्यार दीजिए। तो मिलती हूँ किसी नए टॉपिक में किसी नई वीडियो के साथ। Till then bye bye, take care.